सो, दोस्तों मैं आज के इस वीडियो में आपको मैं बताने वाला हूं कि Amazon से आप कोई सा भी मोबाइल ईएमआई पे कैसे आप खरीद सकते हैं बिना क्रेडिट कार्ड के। जी हां, बिल्कुल आप सही सुन रहे हैं। अगर आपके पास क्रेडिट कार्ड नहीं है और आप जो है मोबाइल ईएमआई पे यानी कि किस्त पे आप खरीदना चाहते हैं तो अब जो है आप Amazon से कोई सा भी मोबाइल आप ईएमआई पे बिना क्रेडिट कार्ड के एटीएम कार्ड का यूज करके आप ईएमआई पे यानी कि किस्त पे मोबाइल खरीद सकते हैं, जो कि मैं आपको इस वीडियो में कंप्लीट प्रोसेस बताने वाला हूं कि आप किस तरीके से Amazon से मोबाइल ईएमआई पे खरीदेंगे बिना क्रेडिट कार्ड के। तो इसके लिए जो है आप इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए और अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। तो इसके लिए आपको करना क्या है, सबसे पहले आपको Amazon application को ओपन कर लेना है और अगर आप पहले से Amazon application को डाउनलोड कर रखे हैं तो सबसे पहले गूगल प्ले स्टोर से अपडेट कर लेना है। उसके बाद आपको ओपन करना है। जैसे ही आप ओपन करेंगे आपको यहाँ पे कुछ इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे आपको सर्च का ऑप्शन दिख जाएगा। तो यहाँ पे आपको सर्च करना है कौन सा मोबाइल या किस कंपनी का मोबाइल खरीदना है। जैसे कि हम यहाँ पे Redmi का मोबाइल सर्च कर लिए तो देख सकते हैं यहाँ पे काफ़ी सारे जो है Redmi का मोबाइल आ चुका है। तो इनमें से हम कोई सा भी मोबाइल को ईएमआई पे खरीदना चाहते हैं, जैसे कि मैं डेमो के लिए जस्ट दिखा देता हूँ। तो मान लीजिए इस मोबाइल को हम ईएमआई पे खरीदना चाहते हैं तो हम इस पर क्लिक करेंगे। आपको जो भी मोबाइल खरीदना है आपको मोबाइल सर्च करना है और उस पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको नीचे स्क्रॉल करना है कुछ इस तरीके से आप यहाँ पे देख सकते हैं और आपको नीचे एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा बाय now, तो आपको इस पर क्लिक करना है और जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे थोड़ा देर प्रोसेसिंग लेगा। उसके बाद जो है आपको यहाँ पे देख सकते हैं कि पेमेंट मेथड आ जाएगा, जो कि आपको यहाँ पे कुछ इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। तो आपको यहाँ पे ईएमआई पे खरीदने के लिए एक ऑप्शन मिल जाएगा ईएमआई, तो आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे सिलेक्ट ईएमआई का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करना है और यहाँ पे ऐड न्यू कार्ड का ऑप्शन दिख जाएगा, इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे कार्ड डिटेल ऐड करने का ऑप्शन आ जाता है। तो यहाँ पे सबसे पहले क्रेडिट कार्ड का डिटेल डालने का ऑप्शन आता है, बट अगर आपके पास क्रेडिट कार्ड नहीं है और एटीएम कार्ड से खरीदना चाहते हैं तो इसके लिए आपको सबसे पहले करना क्या होगा, तो एक स्टेप आपको बैक आना है। जैसे चलिए मैं बैक कर लेता हूँ। अब यहाँ पे मान लीजिए जो भी मोबाइल आपको ईएमआई पे खरीदना है तो उस मोबाइल के नीचे आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा ईएमआई ऑप्शन, ये ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। मैं आपको हाईलाइट करके दिखा देता हूँ, देख सकते हैं ईएमआई ऑप्शन, तो आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे तीन ऑप्शन मिल जाएगा। पहला ऑप्शन मिल जाएगा Amazon पे लेटर, तो इस पर क्लिक करेंगे तो आप Amazon पे लेटर का यूज करके मोबाइल ईएमआई पे खरीद सकते हैं। उसके बाद आता है debit card ईएमआई और अदर ईएमआई। अदर ईएमआई में आपको यहाँ पे क्रेडिट कार्ड का ऑप्शन दिख रहा है जो कि देख सकते हैं, और एक ऑप्शन आ जाता है आपको debit card emi.
यानी कि एटीएम कार्ड ईएमआई, तो आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे सबसे पहले लिखा हुआ है कि आप जो भी सामान खरीदना है 5000 से ऊपर का प्रोडक्ट होना चाहिए, तभी आप इसके लिए एलिजिबल होंगे, जो कि यहाँ पे साफ लिखा हुआ है debit EMI eligible and how to it work. तो आपको सबसे पहले यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाएगा क्लिक here का, तो आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे दिख जाएगा कि मैं आपको दिखा देता हूँ। जैसे कि मान लीजिए आपके पास HDFC bank का एटीएम कार्ड है और आप मोबाइल ईएमआई पे खरीदना चाहते हैं, तो इसके लिए आपको सबसे पहले एक काम करना होगा। वो काम आपको एक एसएमएस करना है। एसएमएस आपको कैसे करना है वो मैं आपको बता देता हूँ। मान लीजिए HDFC bank का एटीएम कार्ड है, तो आपको जो है रजिस्टर मोबाइल नंबर से एसएमएस में आपको टैप करना है MYHDFC, जो कि यहाँ पे लिखा हुआ है MYHDFC, और सेंड कर देना है आपको इस नंबर पे five six seven six seven one two पे। जैसे ही आप मैसेज सेंड करेंगे आपको एक रिटर्न मैसेज आ जाएगा कि you are eligible, आप इसके लिए एलिजिबल हैं। इसी तरीके से अगर आपके पास कोटक महिंद्रा बैंक का एटीएम कार्ड है तो आपको जो है रजिस्टर मोबाइल नंबर से आपको जो है कैपिटल में टैप करना है DCEMI, उसके बाद स्पेस, उसके बाद जो है एटीएम कार्ड का लास्ट का जो है 4 डिजिट नंबर, उसके बाद जो है आपको इस नंबर पे सेंड कर देना है five six seven six seven double eight पे। इसी तरीके से अगर आपके पास एक्सिस बैंक का एटीएम कार्ड है तो इसी तरीके से आपको मैसेज करना है, जो कि यहाँ पे साफ लिखा हुआ है। तो आपको देख लेना है कि आपके पास किस बैंक का एटीएम कार्ड है, उस हिसाब से आपको मैसेज सेंड करना है। जब आपको मैसेज आ जाता है कि आप इसके लिए एलिजिबल है, यानी कि सबसे पहले आपको अपना एलिजिबिलिटी चेक करना होगा कि आप इसके लिए एलिजिबल है कि नहीं है, ये आपको चेक करना है। जब आप इसके लिए एलिजिबल हो जाएंगे उसके बाद आपको क्या करना है तो मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ। तो उसके बाद आपको जो है यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाएगा स्टार्ट शॉपिंग, तो आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है कि आप कौन से मतलब कौन से प्रोडक्ट खरीदना चाहते हैं एटीएम कार्ड से, जो कि यहाँ पे लिखा हुआ है EMI on debit card, यानी कि आप ईएमआई पे डेबिट कार्ड से खरीद सकते हैं, देख सकते हैं। तो आपको सबसे पहले जैसे कि हमको मोबाइल खरीदना है तो हम मोबाइल पे क्लिक करते हैं। मान लीजिए आपको जो भी खरीदना क्लिक करना है। उसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं ऊपर पे आपको लिखा हुआ आ जाएगा available EMI on your debit card, यानी कि इतने सारे मोबाइल जो है डेबिट कार्ड पे एलिजिबल है, मतलब डेबिट कार्ड पे अवेलेबल है, मतलब डेबिट कार्ड से ईएमआई पे खरीद सकते हैं, जो कि यहाँ पे काफ़ी सारे मोबाइल आ जाता है। आप मोबाइल सर्च भी कर सकते हैं और ऐसे तो इस लिस्ट में शो कर गया है, देख सकते हैं। तो मान लीजिए ये मोबाइल यहाँ पे दिख रहा है, मैं चलिए मैं नीचे स्क्रॉल करता हूँ और इस मोबाइल के हम ईएमआई पे खरीदना चाहते हैं, देख सकते हैं। तो ये आउट ऑफ स्टॉक है तो ये नहीं होगा। और ये चलिए इस मोबाइल को खरीदना चाहते हैं तो हम इस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद अब यहाँ पे नीचे स्क्रॉल करना है और यहाँ पे सबसे पहले बाय now का ऑप्शन दिख जाएगा, इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद अब यहाँ पे पेमेंट मोड आ जाएगा। और याद रहे सबसे पहले आपको एक एसएमएस करना है, अगर आप एलिजिबल हो जाते हैं तब आपका जो है ये वर्क काम करेगा। तो आपको नीचे स्क्रॉल करना है कुछ इस तरीके से और यहाँ पे एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा EMI का, देख सकते हैं। तो आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद सिलेक्ट ईएमआई का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करना है और इस पर क्लिक करने के बाद ऐड न्यू कार्ड पे क्लिक करना है। जैसे ही आप ऐड न्यू कार्ड पे क्लिक करेंगे तो अब यहाँ पे जो है कार्ड डिटेल ऐड करने का ऑप्शन आ जाएगा। तो कार्ड डिटेल में आपको एटीएम कार्ड का ही डिटेल डालना है। तो मैं यहाँ पे वेट कर लेता हूँ और आप देख सकते हैं कि यहाँ पे प्रोसेसिंग चल रहा है, तो आपको थोड़ा देर वेट करना है। उसके बाद जो है आपको कार्ड डिटेल्स ऐड करने का ऑप्शन आ जाएगा। तो सबसे पहले आपका नाम शो कर जाएगा। उसके बाद जो है आपको यहाँ पे कार्ड नंबर डालना है। अगर आपका नाम नहीं शो करता है तो आपको यहाँ पे अपना नाम फिलअप करना है कि किसके नाम से जो है एटीएम कार्ड है, तो यहाँ पे आपको नाम फिलअप करना है। उसके बाद कार्ड नंबर डालना है। कार्ड नंबर में आपको एटीएम कार्ड का ही डिटेल डालना है। जैसे कि अगर आपके पास एचडीएफसी बैंक का एटीएम कार्ड है और आपको एक रिटर्न एसएमएस आ चुका है कि आप इसके लिए एलिजिबल है, तो आपको यहाँ पे एटीएम कार्ड नंबर डालना है। एटीएम कार्ड का एक्सपायरी डेट यहाँ पे डालना है, एक्सपायरी ईयर डालना है और उसके बाद जो है इंटर कार्ड डिटेल्स का ऑप्शन है, तो यहाँ पे अब जब आप डिटेल फिलअप कर देंगे तो यहाँ पे सेव डिटेल्स का ऑप्शन आ जाएगा। तो आपको सेव करना है। जैसे आप सेव पे क्लिक करेंगे उसके बाद आप कंटिन्यू करेंगे। उसके बाद जो है आपको ईएमआई प्लान सेलेक्ट करने का ऑप्शन आ जाएगा कि कितने मंथ का आप ईएमआई करवाना चाहते हैं, तो आपको प्लान सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आपके मोबाइल नंबर पे ओटीपी रिसीव हो जाएगा। ओटीपी डालकर कंफर्म कर देंगे, आपका मोबाइल सक्सेसफुली ईएमआई पे ऑर्डर हो जाएगा एटीएम कार्ड से, जो कि आप कुछ इस तरीके से बिना क्रेडिट कार्ड के जो है आप मोबाइल ईएमआई पे यानी कि किस्त पे अमेजॉन से आप खरीद सकते हैं। I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट कीजिए। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much, bye.